Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइज आज के इस वीडियो में हम अपने cbse sample paper जो कि Accounts का आ रखा है उसको सॉल्व करेंगे गाइज। सो, उसमें हम सीखते हुए चलेंगे Sample Paper में जो क्वेश्चंस आ रखे हैं। अगर गाइज आपको ये पेपर चाहिए तो आपको ऑनलाइन मिल जाएगा, अदरवाइज, अ, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिल जाएगा। और भी आसानी चाहिए तो इंस्टाग्राम पर आप मुझे मैसेज कर देना, मैं आपको ये कॉपी करके दे दूंगी, यानी कि लिंक कॉपी करके दे दूंगी इसका। सो, आपके पास ये क्वेश्चन पेपर ईजिली आ सकता है। अब गाइज हम लोग वन बाय वन क्वेश्चन करते हैं इसमें, और ये वीडियो पार्ट्स में होगी गाइज क्योंकि एक वीडियो में सारे क्वेश्चन पॉसिबल नहीं है। अब इसके बाद गाइज जो सबसे पहला क्वेश्चन है ना, उसमें इन्होंने क्या बोला है, देखो सबसे पहले तो MCQ करने के लिए गाइज आपको माइंड को बिल्कुल शांत रखना है और सोचना है। इन्होंने पहली चीज जो बोली है वो फिल इन द ब्लैंक्स दो दे रखे हैं पहले MCQs में। सबसे पहले इन्होंने बात बोली है gain oblique loss on revaluation at the time of change in profit sharing ratio of existing partner is shared by, यानी कि अगर हम रीवैल्यूएशन अकाउंट में जो भी हमारा गेन या लॉस आता है, कब आता है, जब चेंज इन पीएसआर का केस होता है और एग्जिस्टिंग पार्टनर अपना रेशियो चेंज करते हैं तो वो इज शेयर्ड बाय, कौन शेयर करता है, तो ऑप्शन दे रखे हैं गाइस। रिमेनिंग कैसे हो सकता है, ना तो कोई आ रहा है ना ही कोई जा रहा है, ना तो ये एडमिशन की बात कर रहे हैं ना ही रिटायरमेंट की कर रहे हैं, ये बात कर रहे हैं change in PSR between the existing partners. So remaining partner no, all partner, new partner, sacrificing. Sacrificing तो हो ही नहीं सकता भाई, कोई आ थोड़ी रहा है, एडमिशन किसी का थोड़ी हो रहा है। अच्छा ऑल और न्यू, न्यू पार्टनर भी नहीं हो सकता क्योंकि एडमिशन नहीं हो रहा। सो ऑल पार्टनर, यानी कि इसका जो आंसर होगा गाइस वो होगा ऑल पार्टनर, क्योंकि जो भी चेंज इन पीएसआर हो रहा है बिटवीन ऑल द पार्टनर्स हो रहा है वही शेयर करेंगे इसे, ठीक है। सेकंड इनका जो MCQ है, MCQ नहीं, fill in the blanks first उसमें है whereas in case of admission of a partner, जब हमारा एडमिशन होता है यानी कि कोई नया पार्टनर हमारी पार्टनरशिप फर्म में आता है, इज शेयर्ड बाय, तब हमारा प्रॉफिट या लॉस जो रीवैल्यूएशन का आता है वो कौन शेयर करता है। तो गाइज उसके साथ हमें क्या दे रखा है, old partner. So of course old partner share करते हैं, न्यू पार्टनर को थोड़ी हम प्रॉफिट या लॉस देते हैं रिवैल्यूएशन का। या फिर इनकमिंग पार्टनर नहीं है, ऑल पार्टनर्स हो सकता है, लेकिन क्योंकि एडमिशन हो रहा है तो ऑल पार्टनर नहीं होगा, क्योंकि न्यू पार्टनर नहीं आता तो ओल्ड पार्टनर होगा। जितने पुराने पार्टनर्स हैं, नए पार्टनर को हम इसमें इंक्लूड नहीं करते, रीवैल्यूएशन नहीं देते। अब उसके बाद गाइस जो सेकंड क्वेश्चन है वो है शेयर्स का, मेरा मोस्ट फेवरेट चैप्टर, जिसमें गाइस इन्होंने पूछा कि हम लोग इक्विटी शेयर इशू करते हैं टेन रुपीज का एट कितने परसेंट प्रीमियम पे, फोर्टी परसेंट प्रीमियम। तो टेन का फोर्टी कितना होता है गाइस, टेन का फोर्टी होता है चार रुपए।
प्रीमियम पर देते हैं, जिसमें ये बोलते हैं कि तीन रुपये हमारी एप्लीकेशन है और पाँच रुपये हमारी अलॉटमेंट है और इसके अलावा दो रुपये फर्स्ट कॉल है, तो बताओ फाइनल कॉल कितने की होगी। अब हमें नहीं पता कि इन्होंने प्रीमियम का अमाउंट किस में ऐड किया है, बट अगर हम देखें तो टेन प्लस फोर हमारे शेयर की वैल्यू हो जाएगी चौदह रुपये हमें डिमांड करने हैं पब्लिक से, जिसमें से तीन प्लस पाँच आठ नौ दस, दस रुपये तो हम कर चुके हैं फर्स्ट कॉल तक, तो फाइनल कॉल कितने की होगी, फोर्टीन माइनस टेन गाइस फोर। तो यहाँ पे बी पॉइंट दे रखा है गाइस फोर रुपीज़ की फाइनल कॉल, ए दे रखा था थ्री रुपीज़ की जो नहीं हो सकती, एक रुपये की भी नहीं हो सकती, और चौदह रुपये की कैसे हो सकती है भाई, हम सारा पैसा इकट्ठा थोड़ी मांग सकते हैं फाइनल कॉल पे, नो। सो आंसर क्या होगा गाइस, फोर। ठीक है, अब जो थर्ड क्वेश्चन दिया है गाइस उसमें लिखा है अनीश लिमिटेड ने प्रोस्पेक्टस इशू किया है, एप्लीकेशंस मांगी हैं उसने 200 शेयर्स पे, नहीं 200 नहीं 2000 शेयर्स पर, यानी कि एप्लीकेशंस कितने शेयर्स की है, 2000 शेयर्स पर गाइस उसने शेयर इशू करे अपने, जिसमें से हमें रिसीव हो रहे हैं 3000 शेयर। ओवर सब्सक्रिप्शन का केस हो गया भाई। अब इसमें वो प्रो राटा करता है कितने शेयर्स पर, 2400 शेयर्स पर। इसका क्या मतलब होता है गाइस, जब भी प्रो राटा अगर 2400 पर हो रहा है तो बाकी के जो रिमेनिंग के 600 शेयर्स हैं, इसका मतलब है वो क्या हो रहे हैं, रिजेक्ट हो रहे हैं, उनको कंपनी रिजेक्ट कर रही है। अब इसमें से कहते हैं ध्रुव को, ध्रुव है एक पर्सन जिसको हमने अलॉट करे 40 शेयर्स, सो ध्रुव को हमने कितने अलॉट करे, 40 shares. How many shares he must have applied for, इसने कितने शेयर्स के लिए अप्लाई किया गया होगा। तो गाइज एक बहुत सिंपल सा फॉर्मूला जो मैंने आपको सिखाया है कि किसी का भी अगर अप्लाइड या अलॉटेड निकालना होता है तो आपको जो भी निकालना है उसको ऊपर रखो, यानी कि टोटल आपको यहाँ पर क्या निकालना है, ये गिवन है इसके अलॉटेड, तो हमें निकालना है अप्लाइड, तो हमारा फॉर्मूला बनेगा total applied divided by total allotted into allotted to Dhruv, right. अब यहाँ पे अप्लाइड कितने थे, अगर आप 3000 को लोगे क्वेश्चन गलत हो जाएगा। अप्लाइड थे 2400, क्योंकि हमने प्रो राटा 2400 पर करा है, 600 के तो पैसे वापस कर दिए। अलॉट कितने करे, 2000। इसके कितने थे शेयर्स, 40 अलॉटेड थे। अब अगर इसको हम सॉल्व करें तो गाइस आंसर आएगा 48। तो जो हमारा MCQ में सी ऑप्शन है 48 वो सही होगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन भी शेयर्स का है। Amrish limited offer two lakh equity share issue कर रहा है भाई बंदा, 2000 की जगह अब कितने पे आ गया, 2 लाख इक्विटी शेयर इशू हो रहे हैं गाइस, 10 रुपए का एक है, जिसमें से हमें जो अप्लाई होते हैं वो होते हैं 1,98,000 शेयर्स, यानी कि ये कौन सा केस है, अंडर सब्सक्रिप्शन का।
अमाउंट कैसे दे रहा है? दस रुपये में से तीन रुपये एप्लीकेशन के समय पर दे रहा है, चार रुपये अलॉटमेंट के समय पर and balance on first call. तो तीन चार सात, बाकी कितने बचे? तीन रुपये हमारी फर्स्ट कॉल में आएंगे। If a share holder holding a three three thousand shares, एक शेयर होल्डर के पास गाइस टोटल थ्री थाउजेंड शेयर्स थे। कितने? थ्री थाउजेंड शेयर्स थे। आगे वो क्या कहते हैं? Has defaulted on first call, इसने फर्स्ट कॉल नहीं दी भाई तीन रुपए के हिसाब से, नौ हज़ार रुपये इसने हमें नहीं दिए। लेकिन ये पूछ क्या रहे हैं, what is the amount received on first call, first call पर कितना अमाउंट रिसीव्ड होगा? भाई टोटल शेयर अप्लाइड हुए थे वन लाख नाइन्टी एट, उसमें से तीन हज़ार शेयर्स पर पैसा नहीं आया, तो वन लाख नाइन्टी फाइव पर तीन रुपये के हिसाब से आएगा। इसे हम बहुत आसानी से निकाल सकते हैं, मल्टीप्लाई करना है five lakh eighty five thousand. So five lakh eighty five thousand जो कि बी ऑप्शन है गाइस वो सही होगा। गलती नहीं करनी इसमें बिल्कुल भी अंडरस्टैंड करने में कि three thousand into three nine thousand, क्योंकि इन्होंने ए ऑप्शन नाइन थाउजेंड दे रखा है। आपको पूरा क्वेश्चन सबसे अच्छी तरीके से, सबसे पहले सबसे अच्छी तरीके से पढ़ना है। What is the amount of money received on first call, उन्होंने ये नहीं कहा कि कितने का डिफॉल्ट करा उसने वो अमाउंट बताओ, इन्होंने बोला कितना मिला। तो भाई one lakh ninety eight thousand total shares थे, उसमें से तीन हज़ार शेयर्स पर नहीं मिला, तो कितने पर मिला? One lakh ninety five thousand shares पर। ओके, सो ये एक और क्वेश्चन हो गया गाइस। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्थ करते हैं जो कि बहुत ईजी सा है। इन्होंने चार इवेंट्स बता रखे हैं शेयर्स के। फोर फीचर, पहला इवेंट बताया इन्होंने, ठीक है। उसके बाद सेकंड इवेंट इन्होंने हमें बताया है डिफॉल्ट ऑन कॉल्स, यानी कि पैसा ना देना, जो कि इससे पहले वाले क्वेश्चन में इन्होंने बताया। थर्ड इनके पास है री इशू। फोर्थ है guys amount transfer to capital reserve. हमें इसका सीक्वेंस बताना है, बहुत आसान है गाइस। देखो सबसे पहले अगर कोई बंदा पैसे नहीं देता, फिर हम उसके शेयर फोरफीट करते हैं, फोरफीट करने के बाद री इशू करते हैं, देन री इशू करने के बाद जो पैसा बचता है वो हम कैपिटल रिजर्व में बांटते हैं। तो सबसे पहले second, then first, then third, then fourth. तो इसमें जो ऑप्शन है सी वो सही होगा। सो गाइस आज की इस वीडियो में हम पांच क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं हमने। आई होप आपको समझ आए होंगे, और अगर कोई भी डाउट है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो। इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है tabita massey. और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, कमेंट नहीं किया या फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बहुत गलत बात है, जल्दी से करो। Thank you.